आओ Ohm's law पे कुछ सवाल बना के उसे अच्छे समझ लेते हैं। तो मेरा पहला सवाल है, when the potential across the filament of a bulb is 100 volt, the current through it is found to be 2 amperes. जब एक बल्ब के फिलामेंट के अक्रॉस का पोटेंशियल ये हो 100 वोल्ट के बराबर, तो उसमें जो करंट बह रही होगी उसकी वैल्यू आ जाती है 2 एम्पियर्स के बराबर। Find the resistance of the filament. अब इस फिलामेंट की रेजिस्टेंस कितनी होने वाली है ये पता लगाओ। तो देखो, सवाल पढ़ने के बाद सबसे पहला स्टेप होता है कि सारी इंफॉर्मेशन को एक डायग्राम में उतार लेंगे हम, जिससे कि हमें चीज़ों को समझने में थोड़ी आसानी हो। तो यहाँ मैंने बना रखा है बल्ब का एक फिलामेंट और हमें दिया हुआ है कि इसके एंड्स के अक्रॉस का पोटेंशियल, ये मैं इसे लिख देता हूं, इसके एंड्स के अक्रॉस का पोटेंशियल ये कुछ 100 वोल्ट है, 100 वोल्ट्स, और इसमें बहने वाला करंट ये हमें दिया हुआ है एज 2 एम्पियर्स। ऐसे कुछ करंट बह रही होगी और ऐसे निकल के आ रही होगी और इसकी वैल्यू दी हुई है 2 एम्पियर्स और हमें पता लगाना है इसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू। तो आओ एक बार लिख लेते हैं कि हमें क्या-क्या चीजें दी हुई हैं। पोटेंशियल ये दिया हुआ है एज 100 वोल्ट्स और करंट I ये दी हुई है एज 2 एम्पियर्स और हमें पता लगाना है रेजिस्टेंस आर की वैल्यू। अब अगर मेरे पास कोई ऐसा फॉर्मूला होता जो कि इन तीनों वेरिएबल्स को रिलेट करे तो मैं इन दोनों की वैल्यू डाल के इस तीसरे वाले वेरिएबल की वैल्यू निकाल सकता था। तो हाँ, मेरे पास ऐसा फॉर्मूला है और वो है Ohm's law. Ohm's law कहता है कि potential V is equal to current I into resistance R, और इन तीनों वेरिएबल में से मुझे दो की वैल्यू पता है, तो हम उनकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। V की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है as 100 volts is equal to current की वैल्यू दी हुई है as 2 amperes into resistance R। अब अगर मैं दोनों साइड 2 एम्पियर से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास आर की वैल्यू आ जाने वाली है। अब उसे डिवाइड करते हैं, मैं यहाँ और यहाँ डिवाइड करने वाला हूँ 2 एम्पियर्स से, 2 एम्पियर्स, तो यहाँ पे तो ये कैंसिल हो गया और ये 100 बाई 2 ये हो जाने वाला है 50, यानी कि रेजिस्टेंस आर इसकी वैल्यू हो गई 50 और यूनिट्स हो जाने वाले हैं वोल्ट पर एम्प, या फिर इसे हम ओम्स भी लिख सकते हैं, इसे हम ओम्स भी लिख सकते हैं, 50 ओम्स, ये हो गई रेजिस्टेंस की वैल्यू। अब आओ एक और सवाल बनाते हैं। हमारे पास दिया हुआ है a current of 6 ampere flows through the heating element of an iron box. एक 6 एम्पियर की करंट एक आयरन बॉक्स के हीटिंग एलिमेंट के थ्रू फ्लो कर रही है। If the resistance of the element is 30 ohms, अगर इसकी एलिमेंट की रेजिस्टेंस ये 30 ओम्स की है, then find the potential difference across it. तो फिर कितना पोटेंशियल डिफरेंस है उसके अक्रॉस ये पता लगाना है। तो क्यों नहीं तुम वीडियो को एक बार पॉज करो और इसे खुद से बनाने की कोशिश करो। देखो खुद से बनाने में अलग ही मजा आता है। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो आओ देखते हैं। सबसे पहले हम सवाल को पढ़ने के बाद उसकी सारी इंफॉर्मेशन को एक डायग्राम में उतारने वाले हैं। तो देखो आयरन बॉक्स का एक हीटिंग एलिमेंट है, इसे दिखाने के लिए मैंने एक रेजिस्टर को ही बना दिया है। इसकी हीटिंग एलिमेंट एक रेजिस्टर के शेप में बना दी है। अब इससे 6 एम्पियर की करंट फ्लो कर रही है, तो यहाँ ऐसे जाएगी करंट और ऐसे निकल जाने वाली है, और इसकी वैल्यू दी हुई है मान लो 6 एम्पियर, और हमें दिया हुआ है इसका रेजिस्टेंस और वो है 30 ओम्स का।
इसकी रेजिस्टेंस आर की वैल्यू दी हुई है 30 ओम्स और हमें पता लगाना है कि इसके अक्रॉस का पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि इन दोनों पॉइंट्स के अक्रॉस का पोटेंशियल डिफरेंस, इसकी वैल्यू क्या है। हाँ, ये V की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। तो एक बार लिख लेते हैं कि क्या क्या दिया हुआ है और क्या क्या निकालना है। तो हमें दिया हुआ है current in the resistor I is equal to six amperes और resistance of the resistor is equal to thirty ohms और हमें पता लगाना है कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या है इसके अक्रॉस, V की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। तो देखो इन तीनों वेरिएबल के बीच में रिलेशनशिप देता है हमें Ohm's law. ये बोलता है potential V is equal to current I into resistance R। तो अब इन तीनों में से मुझे दो की वैल्यू पता है, तो अब इसे सब्स्टिट्यूट करते हैं। हमें कैलकुलेट करना है V की वैल्यू, तो इसे हम V ही लिखते हैं। V is equal to I, I हो गया सिक्स एम्पियर्स और रेजिस्टेंस R ये हो गया थर्टी ओम्स। तो सिक्स इंटू थ्री हो जाएगा एटीन, छः अट्ठारह और ये जीरो आ गया वन एटी और इसके यूनिट्स जाने वाले हैं एम्पियर ओम। अब पिछले सवाल में हमने देखा कि ओम की वैल्यू हो जाती है वोल्ट पर एम्पियर। तो अगर मैं इसे मल्टीप्लाई कर दूं तो ये एम्पियर से एम्पियर कैंसिल और हमारे पास यूनिट बच जाने वाला है वोल्ट्स का। तो हमारे पास आ गया potential drop is equal to 180 volts. तो यहाँ पे हमने अपना सवाल तो सॉल्व कर लिया है। तो देखो Ohm's law ये हमें बोलता है कि पोटेंशियल ये बराबर होता है करंट इंटू रेजिस्टेंस के। अब इन तीनों में से किसी भी दो की वैल्यू अगर तुम्हें पता हो तो तुम तीसरे की वैल्यू आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो।